नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिरपरिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, गेंदा का फूल और काली मिर्च बवासीर को चुटकियों में ठीक कर देता है। इसी से रिलेटेड आज की हमारी ये जानकारी है आप सभी के लिए। बवासीर अत्यंत ही कष्टदायी रोग है। यह रोग प्रायः गलत खान पान से और पेट में कब्ज रहने की समस्या से शुरू होता है। जितना पुराना यह रोग होता जाता है वैसे वैसे यह रोग फिशर, भगंदर इत्यादि में बदलता जाता है। ऐसे में गेंदे के फूल और काली मिर्च का यह प्रयोग बेहद उपयोगी साबित हो सकता है आप सभी के लिए। गेंदे के फूल और काली मिर्च का सफल प्रयोग आइए जानते हैं बवासीर रोगियों के लिए। बवासीर में गेंदे के हरे पत्तों को काली मिर्च के साथ पीसकर चार दिन तक हर रोज एक बार सेवन कीजिए। गेंदे के फूल के नीचे डाली पर हरे पत्ते मिलेंगे आपको। 10 ग्राम पत्ते और 7 ग्राम काली मिर्च को मिला करके आपको पीसना है। गेंदे के फूल 10 ग्राम पीले वाले, काली मिर्च 7 दाने, दोनों को ठंडाई की तरह पीसकर आधा ग्लास पानी में मिलाकर छानकर पीने से रक्तस्रावी बवासीर में लाभ होता है, जिसे हम खूनी बवासीर भी बोलते हैं। रक्तस्रावी बवासीर में फूलों को पीस लीजिए। इन फूलों की लुगदी को देसी घी में भून लीजिए। इसमें मिश्री एवं सौंफ भी मिला लीजिए आप। इसको दिन में एक बार भोजन के दो घंटे पहले या बाद में सेवन करना है आपको। सेवन के एक घंटे तक कुछ भी खाना पीना नहीं है। बवासीर में विशेष रूप से इस बात का आपको ध्यान रखना है। बवासीर को दूर करने के लिए सर्वप्रथम आप कब्ज को दूर करें। कब्ज को दूर करने के लिए आप रात को सोते समय एक ग्लास गर्म दूध के साथ एक चम्मच छोटी हरड़ का चूर्ण या एक चम्मच इसबगोल का छिलका लें, आपको लाभ होगा। और सुबह शौच जाने के बाद कम से कम 15 मिनट कपालभाति जरूर करें। अगर समस्या भयंकर हो तो कपालभाति आधा घंटा तक करें, आपको आराम ज़रूर मिल जाएगा। और भोजन में फाइबर का भरपूर प्रयोग करें, अनाज भी मोटा पिसवाएं और चोकर का भरपूर प्रयोग करें, आपकी कब्ज मिट जाएगी। और जब आपके पेट में कब्ज गैस नहीं बनेगी तो आपकी बवासीर खुद ब खुद ख़त्म हो जाएगी। तो बवासीर एक बेहद ही भयंकर रोग है दोस्तों, क्योंकि इसमें हमारा शरीर बेहद कमज़ोर हो जाता है। इसीलिए इसको दूर करने के लिए हमने आज आप सभी के लिए देशी दादी नानी के नुस्खों से जुड़े एक औषधि लेकर के आए हुए थे, जिसका कि प्रयोग आमतौर पर बहुत पहले से होता आ रहा है। इसे आप अपना करके अपने बवासीर के रोग को दूर भगा सकते हैं, लेकिन आपको पेशेंस रखना होगा। ध्यान रखिए कि आप चाहेंगे कि अगर एक या दो दिन खा लिया और इसका लाभ दिख जाए तो ऐसा नहीं होता है, क्योंकि जो भी घरेलू औषधियाँ होती हैं, होममेड रेमेडीज़ होती हैं, उनको अपना असर दिखाने में थोड़ा वक्त लगता है, लेकिन एक फ़ायदा ये होता है कि इनका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है और ये नेचुरली ढंग से आपके शरीर को स्वस्थ करती हैं, जिनकी वजह से आप पूर्णतः स्वस्थ हो जाते हैं। तो ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।